नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे what is D C machine. बच्चों, जब भी हम डीसी मशीन या एसी मशीन का बेसिक डेफिनेशन डिस्कस करेंगे तो एग्जैक्टली ये वैसा ही होगा जैसे हम Electrical Machine को डिस्कस करते थे, लेकिन सिर्फ डिफरेंस ये होगा नेचर का आउटपुट यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में अगर डीसी मशीन होगा तो उसमें आउटपुट डायरेक्ट करंट के फॉर्म में होगा और अगर वो एसी मशीन होगा तो उसमें आउटपुट ऑल्टरनेटिंग करंट के फॉर्म में होगा। तो अगर कोई आपसे पूछे what is D C machine, तो आप सेम स्टेटमेंट यूज करते हैं जो हम Electrical Machine में पढ़े हैं, यानी it is a combination of four alphabet E M E C, means it is an electromechanical conversion device जिसमें हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं और मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। बस ध्यान दीजिएगा, यहाँ इलेक्ट्रिकल एनर्जी का हमेशा फॉर्म डायरेक्ट करंट रहेगा, डीसी रहेगा। मीन्स एक जनरेटर मेरे पास है जिसमें मैं मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने जा रहा हूं, तो मैकेनिकल एनर्जी के टॉर्क को मैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी के वोल्टेज में कन्वर्ट करूंगा, लेकिन यहाँ वोल्टेज का जो कैरेक्टरिस्टिक्स होगा, नेचर होगा, वो डायरेक्ट करंट होगा। अब जानते हैं बच्चों डीसी और एसी में क्या बेसिक डिफरेंस है। सिमिलरली बच्चों, अगर हम मोटर की बात करें तो मोटर भी वैसे एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल एनर्जी कन्वर्जन डिवाइस है जिसमें हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिकल एनर्जी का जो नेचर है वो डायरेक्ट करंट फॉर्म में होगा। मीन्स मोटर में इलेक्ट्रिकल एनर्जी डीसी वोल्टेज के फॉर्म में होगी और मैकेनिकल एनर्जी टॉर्क के फॉर्म में। तो बच्चों, डीसी मशीन हो या एसी मशीन हो, अगर इसके बेसिक डेफिनेशन की बात की जाए, मोटर या जनरेटर के एक्सप्लेनेशन की बात की जाए, तो एग्जैक्टली वही होगा जो हमने Electrical Machine में समझा था, लेकिन बस इतना अंतर रखिएगा, अगर वो डीसी मशीन होगा तो डीसी वोल्टेज होगा और अगर वो एसी मशीन होगा तो वो एसी वोल्टेज होगा। That's all about this video. Thank you so much.